दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा आप कैसे education video बना सकते हो। जैसा कि आपने यूट्यूब पर बहुत सारा ऐसा वीडियो देखा होगा जो जीके का वीडियो होता है, जिसे आप सर्च करते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल जीएस क्वेश्चन, तो वहां पर आपको इस टाइप से वीडियोस देखने को मिलती हैं। उसमें से बहुत सारा जीके का क्वेश्चन रहता है। तो आप सोचते हैं कि भाई क्यों ना हम भी इस तरीके का चैनल ओपन करें और हम भी इस तरीके से वीडियोज़ बनाएँ, ठीक है, यूट्यूब से पैसा कमाएँ। तो आप एकदम सही सोच रहे हो भाई, आप भी ऐसा वीडियो बना सकते हो। बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना है और ऐसा वीडियो आप बना सकते हो, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, सारा कुछ इस वीडियो के अंदर आपको सीखने को मिलने वाला है, तो वीडियो को ध्यान से देखना, पूरा देखना। मैं आपको सारे स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप एक वीडियोस को क्रिएट कर सकते हो। अब देखो, आपको अगर कोई जीके से रिलेटेड वीडियोस बनानी है तो आपको एक वीडियोस के अंदर कहीं साइंस का क्वेश्चन ऐड नहीं करना है, आपको उसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बनानी है जिस भी टॉपिक पर आप वीडियोस बनाना चाहते हो। अगर आपको साइंस का क्वेश्चन चाहिए तो सारा का सारा आप फाइंड करके साइंस का ही क्वेश्चन वीडियोस के अंदर ऐड करेंगे तो आपकी ऑडियंस जो है ना वो आपकी वीडियोस स्किप नहीं करेगी और आपकी वीडियोस पे लाइक करेगी, सब्सक्राइब करेगी आपके चैनल को। तो आपको जितने भी आप क्वेश्चन ले रहे हो तो वो एक कैटेगरी, एक टॉपिक वाइज आपको वहाँ पे ऐड करने हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, आप जीके का वीडियोस बनाना चाहते हो तो सिंपली आपको इस तरीके से पहले क्वेश्चन टाइप कर लेने हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने टाइप करके पहले से रखे हैं। इस तरीके से आपको ऑप्शन ऐड करने हैं, ठीक है। बता भी देता हूँ मैं कैसे ऐड करने हैं। क्वेश्चन आप गूगल से भी निकाल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना ही तो कोई कॉपीराइट आएगा। बस आप टाइप खुद से करिएगा तो कोई भी कॉपीराइट आपकी वीडियोस पे नहीं आएगा। उसके बाद में गाइज आपको क्या करना है, इसको चाहो तो आप पीडीएफ में भी कन्वर्ट कर सकते हो या फिर दोस्तों आपको इसको इस तरीके से सेव कर देना है। अब चलिए मैं आगे का प्रोसेस आपको मोबाइल स्क्रीन पर करके बताता हूँ, ठीक है। तो बाकी का प्रोसेस आप मोबाइल स्क्रीन पर इस तरीके से देख सकते हो, क्योंकि दोस्तों मेरे पास दूसरा फ़ोन नहीं है, वरना मैं आपको वैसे करके बता देता प्रैक्टिकली। तो सबसे पहले हम आपको अच्छे से समझाने के लिए अपने मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। Link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैंने ओपन किया है तो मेरे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। सेम प्रोसेस आपके साथ भी होगा और यहाँ पर आपको अपने जीमेल के साथ लॉगिन कर लेना है। हालांकि ये ऑटोमेटिकली लॉगिन हो जाएगा। और आपको यहाँ नीचे की साइड एक प्लस का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको एक बार टैप करना है। जैसे ही आप टैप करेंगे दो ऑप्शन ओपन होंगे, ठीक है। ऊपर में आपको टेम्पलेट मिल जाते हैं, जैसे आप रिज्यूम वगैरह बना सकते हो इस एप्लीकेशन से अपना। और नीचे जो सेकंड ऑप्शन है, यहाँ पर न्यू डॉक्यूमेंट लिखा है, तो इस पर आपको क्लिक करना है पेंसिल वाले ऑप्शन पे। और देखिए ये एक नया इंटरफेस खुल के आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। अभी आपका फ़ोन कुछ इस तरीके से है और आपको क्या करना है, आप क्वेश्चन जब टाइप करेंगे तो इसको आपको रोटेट कर लेना है सबसे पहले। तो हम क्या करेंगे, इसको रोटेट कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको इसको रोटेट कर लेना है। अब ये इस तरीके से आ चुका है। अब यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा ऑप्शन मिल जाते हैं, आप नीचे के साइड में देख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम आपको एक चीज़ बताते हैं, जब भी आप यहाँ पे क्वेश्चन टाइप करेंगे तो सबसे पहले आपको फ़ॉन्ट ये यही रखना है जो फर्स्ट नंबर पे है, तो ये फ़ॉन्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है, इसी को यहाँ पे ऐड करना है। दूसरे नंबर पे और ये सेटिंग्स आपको सबसे पहले कर लेनी है। दूसरे नंबर पे अभी आपको नंबर यहाँ दिखाई दे रहा है तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो 14 नंबर है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ बोल्ड बी बना हुआ है तो इसको आपको टैप कर देना है इस तरीके से। और उसके बाद में गाइज यहाँ पे आपको एक ए बना हुआ है, नीचे की साइड लाइन है, तो इस पर आप टैप करेंगे। टैप करने के बाद अपनी मनपसंद का आप कलर सेलेक्ट कर सकते हो जो भी आप टेक्स्ट में रखना चाहते हो। मैंने रेड कर लिया है और यहाँ इस तरीके से टिक कर देंगे रेड पे और ओके कर देंगे। ठीक है, ये यहाँ पे रेड कलर से पॉइंट आ जाएगा जो स्लेस है। ठीक है, उसके बाद में क्या करना है, स्टार्टिंग आप कहाँ से करोगे, स्टार्टिंग यहाँ से करोगे तो यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना है। बाकी आपका इतना काम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे क्वेश्चन कैसे टाइप करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्वेश्चन का ये आप लगा देंगे। ठीक है, क्वेश्चन के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे वन लिख देना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको एक पॉइंट लगा देना है इस तरीके से। पॉइंट लगाने के बाद यहाँ पे स्पेस देना है। अब यहाँ पे आपको अपना क्वेश्चन टाइप करना है। तो क्वेश्चन टाइप करने में बहुत टाइम लगेगा। यहाँ हमारे पास एक माइक का ऑप्शन है, इस माइक का हम यूज़ करेंगे। नीचे लैंग्वेज हम हिंदी को लगा लेते हैं, देखिए हिंदी लगा ली मैंने, और यहाँ माइक का यूज़ करके हम क्वेश्चन टाइप करेंगे। तो चलिए मैं क्वेश्चन भी टाइप करके बताता हूँ आपको। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? अभी आप देख सकते हो कितनी आसान तरीके से और काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे माइक काम करता है और लिख भी गया हमारा क्वेश्चन। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लास्ट में हम एक क्वेश्चन मार्क लगा देते हैं, ठीक है, इस तरीके से। और उसके बाद में हम नीचे की तरफ इंटर दबाते हैं। इंटर दबाने के बाद एक बार हम थोड़ा सा गैप देंगे यहाँ पे, तो एक बार और इंटर मैंने दबाया। आप देखिए हमने यहाँ पे क्या किया, हमको यहाँ पे ऑप्शन डालने हैं। जैसे ऑप्शन कैसे डालने हैं, यहाँ पे सबसे पहले हम ब्रैकेट लगाएंगे इस तरीके से और ऑप्शन नंबर हम स्मॉल में ए लिख देंगे। उसके बाद में फिर से हम ब्रैकेट में इसको बंद कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। ये पहला ऑप्शन हो गया हमारा। फिर थोड़ा और नीचे इंटर दबाएंगे, उसके बाद में हम क्या करते हैं, फिर से हम वही प्रोसेस करेंगे। इस बार में यहाँ पे आपको ऑप्शन बी डालना है, ठीक है, स्पेस डाल के आपको ऑप्शन बी डाल देना है इस तरीके से, और फिर से आपको ब्रैकेट में बंद कर देना है। तो ये प्रोसेस आप कर लीजिएगा। तो मैं थोड़ा जल्दी कर लेता हूँ वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब देखिए गाइज, मैंने यहाँ पे कुछ इस तरीके से पहला क्वेश्चन लिख लिया है और इस तरीके से आपको नंबर वाइज आपको ऑप्शन डालने हैं, जैसे ए बी सी डी, चार ऑप्शन होते हैं। अब यहाँ पहले ऑप्शन पे आपको वो नाम टाइप करना है यहाँ पे जो भी आपका ऑप्शन में रहेगा। जैसे पहले नंबर पे हम डाल देते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
दूसरे नंबर पे हम कोई दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, Subhash Chandra Bose, Subhash Chandra Bose, sorry double type हो गया यहाँ पे। इस तरीके से आपको ऑप्शन डालने हैं। तो अभी आप देखेंगे मैंने कुछ इस तरीके से क्वेश्चन को टाइप कर दिया है। तो ये तरीका बहुत ही अच्छा मेरे को लगा, ये एप्लीकेशन मेरे को बहुत अच्छा लगा। ठीक है, मैंने यहाँ पे रेड कलर को चूज़ किया है, आप चाहो तो यहाँ पे किसी अदर कलर को भी चूज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ ब्लैक कलर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ब्लैक को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर जो भी टाइप करेंगे वो आप यहाँ पर ब्लैक अक्षरों में टाइप कर पाएंगे। जैसा कि अभी आप देख सकते हो मैं कुछ भी टाइप करता हूँ तो ये ब्लैक अक्षरों में टाइप हो रहा है। तो इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हो। जैसे मान के चलिए मैंने रेड कलर से क्वेश्चन लिखा और ऑप्शन में ब्लैक से लिखना चाहता हूँ, तो यहाँ से आप उसको ईजिली चेंज कर सकते हो और अपने ऑप्शन को ब्लैक में रख सकते हो। ठीक है, अब देखिए हमको वीडियो कैसे बनाना है। इस तरीके से तो आप क्वेश्चन लिख सकते हो। ये हो गया सिंपल तरीका क्वेश्चन टाइप करने का। अब यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन लिखा, आप सेकेंड में यहाँ पे इंटर दबा के और आप यहाँ से दूसरा क्वेश्चन भी लिख सकते हो इसी तरीके से। देखो यहाँ पे क्वेश्चन लिखेंगे, सबसे पहले क्वेश्चन लिख दिया, उसके बाद में आपको यहाँ पे नंबर टाइप करना है टू, और टू टाइप करने के बाद यहाँ पे आपको पॉइंट लगा देना है इस तरीके से। और यहाँ पे आपको ध्यान रहे थोड़ा सा आपको स्पेस देना है, दो बार इंटर दबा देंगे तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वाइज पढ़ते चले जाएंगे इस तरीके से आपको। और यहाँ आपको ऊपर की साइड में सेव कर देना है, तो ये आपका एक पैराग्राफ सेव हो सेव हो जाएगा आपका यहाँ पे इस तरीके से। ठीक है, अब मैंने जो क्वेश्चन वहाँ पे सेव कर रखे हैं उनसे वीडियो कैसे बनाना है। जब आप यहाँ पे अपना क्वेश्चन को कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन आप लिख लेंगे, फिर उसको वीडियो कैसे रिकॉर्ड करना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप ये जो क्वेश्चन टाइप करोगे इनको टाइप करने के बाद में पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करना है, और क्योंकि आपको ईजिली तभी रहेगा जब आप इसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो आपको यहाँ पे सिंपली थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, एक ऑप्शन आपको प्रिंट का मिलेगा। जैसे ही आप इस पर टैप करेंगे, ठीक है, ये थोड़ा सा प्रोसेस लेगा और इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस ओपन कर देगा। अब यहाँ पर आपको एक पीडीएफ का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पे आपको टैप कर देना है एक बार। जैसे ही आप टैप करेंगे, यहाँ नीचे आपको ये जो नाम है इसको आप रखना चाहते हैं तो इसी नाम से सेव कर लीजिए, वरना आप अपनी पीडीएफ का एक नाम इंटर कर दीजिएगा ताकि आपको फाइंड करने में आसानी हो, और उसके बाद में सेव कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे सेव कर दिए। अब सेव कर बाद में क्या करना है आपको यहाँ पे हम स्क्रीन पे।
अब दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फाइल मैनेजर में आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है डॉक्यूमेंट का। जो भी फाइल मैंने आपको बताया कि इस तरीके से आपको पीडीएफ बनानी है, तो जैसे ही आप पीडीएफ बनाएंगे वो आपकी डॉक्यूमेंट के ऑप्शन में आ जाएगी। तो यहाँ डॉक्यूमेंट के ऑप्शन को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद हमने जो नाम सेव किया था वही नाम हम यहाँ पर इंटर कर देंगे। देखिए मैंने यहाँ पे अपना नाम यहाँ पे टाइप कर दिया है और यहाँ पर जो पीडीएफ है वो आ चुकी है। तो मैं इस वाली पीडीएफ को अपने ओपन कर लेता हूँ और ये हमारे सामने कुछ इस तरीके से
ओपन हो जाएगी। अब देखिए जैसे ही आप यहाँ पर इस पीडीएफ को ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ एक ऊपर की साइड पेंसिल का ऑप्शन है, इस पर आप एक बार क्लिक करेंगे तो ये एकदम डिजिटल बोर्ड की तरह ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर आपको करना क्या है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक ब्रश मिल जाता है, ब्रश में आपको चार पांच कलर्स मिल जाते हैं, ठीक है। इसमें उसके बाद में आपको एक इरेजर का ऑप्शन मिलता है, ठीक है। उसके बाद में आपको ये अप और डाउन करने के लिए, पेज को ऊपर और नीचे स्क्रॉल करने के लिए एक ऑप्शन मिल जाता है लास्ट में, जिससे कि आप यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से इसको स्क्रॉल करके अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना क्वेश्चन इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। एडजस्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे ब्रश पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना कलर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी कलर में आप आंसर को बताना चाहते हो, अपने स्टूडेंट्स को, को क्वेश्चन का आंसर बताना चाहते हो, एक्सप्लेन करना चाहते हो, ठीक है। तो जैसे कि मैं बताता हूँ, यहाँ पे इस तरीके से क्वेश्चन का आप टिक करेंगे इस तरीके से, या फिर आप ऐसे पढ़ के बताएंगे तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अब इसको इरेज कैसे करना है, यहाँ ये इरेज का एक ऑप्शन है और ये जो लिख मतलब मैंने यहाँ पे बना दिया है, ब्रश कर दिया है, इसके बाद में मतलब इसको आपको ऐसे अराउंड में करना है, ये ऑटोमेटिक यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बोल के दिखाता हूँ सबसे पहले आपको कैसे क्वेश्चन को पढ़ना है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एक को हम देख लेते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो हमारे सामने ये क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट करके जल्दी से बताइएगा। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, अठारह सौ पचासी ईस्वी, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे सामने, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, तो यहाँ पे हमारे सामने क्वेश्चन नंबर दो आ चुका है। निम्नलिखित युग्मों में से सिंधु सभ्यता किस युग में पड़ती है? आपके सामने ये क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन का आंसर आपको पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो आंसर है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। इस ऑप्शन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन नंबर इस तरीके से टिक करना है और अपनी ऑडियंस को बताना है। उसके बाद में आप यहाँ पर इसको स्क्रॉल करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक भी करते रहिए और नीचे इस तरीके से आपको स्क्रॉल भी करते जाना है। जैसे ही ऑप्शन नंबर तीन आ जाए उस तरीके से आपको बोलना है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? संकलन का मतलब हो गया है गणना, और राष्ट्रीय आय तो आपको पता ही होगा, ठीक है। इसकी गणना कौन करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सबसे लास्ट में जो आपको फोर नंबर दिख रहा है ऑप्शन नंबर डी, ये इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर हमारे सामने है, चित्तौड़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया? अगर आपको इसका सही आंसर पता है तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, राणा कुंभा।
ठीक है, राणा कुंभा ये सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, बताना है। तो इस तरीके से आपको ये टिक करते जाना है और पढ़ते जाना है, अपनी ऑडियंस को बताते जाना है। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, एकदम डिजिटल बोर्ड की तरह आप दोस्तों यहाँ पे वीडियो बना सकते हो। आपके सामने क्वेश्चन इस तरीके से आते रहेंगे और आप उसको यहाँ से अच्छे तरीके से एक्सप्लेन भी कर सकते हो। आपको बहुत सारा कलर्स भी मिल जाता है, देखिए है किसी कलर में भी आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो ऐसे करके। एज the creator आप अगर एक अच्छा वीडियो बनाना चाहते हो तो इस ऐप को ज़रूर यूज़ करना और ये काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। education video बनाने के लिए दोस्तों मैंने आप लोगों को बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन प्रोवाइड किया है। इस एप्लीकेशन को फाइंड करने में मुझे काफ़ी टाइम लगा, तो दोस्तों मेरी मेहनत के लिए एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। और इस तरीके से जब भी आपका यहाँ पे वीडियो कंप्लीट हो जाता है तो अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को बंद कर लेना है, उसके बाद में आना है। अब kinemaster पे आने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ यूट्यूब का साइज सेलेक्ट करना है। फर्स्ट नंबर पे ही आपको मिल जाता है, ठीक है। क्रिएट पे क्लिक करेंगे, इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको वही वीडियो सिलेक्ट करना है जो भी वीडियोस आपने बनाया हुआ है। तो मैंने कौन सा वीडियो बनाया अभी मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये आपके सामने इस तरीके से आ जाएगा। अब क्या करना है दोस्तों, आपको स्टार्टिंग में बिल्कुल आना है। स्टार्टिंग में आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है पिन एंड जूम इन का, ठीक है। ये आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पिन एंड जूम इन का। अब यहाँ पे आपको इस वीडियो को थोड़ा क्रॉप करना है क्योंकि ऐसे अच्छा नहीं लगेगा। आपको एकदम डिजिटल बोर्ड की तरह अपना वीडियो बनाना है इस टाइप से। आपको यहाँ पे अभी देखना है। सबसे पहले मैं आपको एडजस्ट करके बताता हूँ कहाँ से मैंने क्वेश्चन प्ले किया, यहाँ से क्वेश्चन प्ले किया। बेकार का पार्ट आप यहाँ से इस तरीके से कट कर सकते हो। अब यहाँ पे इसको एडजस्ट करना है। देखो आपका जो क्वेश्चन है वो यहाँ से है और इतना बड़ा वीडियो आपका रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन आप इस तरीके से भी कर सकते हो। वाइट यहाँ पे रेड कलर बिल्कुल नहीं दिखना चाहिए, आप उसको हाइड कर दीजिएगा। और इस तरीके से देखिए अब आप जैसे भी इसको प्ले करेंगे और प्ले करने के बाद में जो भी आपका वीडियो रहेगा, जिस भी तरीके से आप क्वेश्चन को बताएंगे बोलेंगे, वो आपका एकदम प्ले होगा डिजिटल बोर्ड की तरह। देखो यहाँ पे मैंने बोला और ये मैं टिक कर रहा हूँ तो मेरा वीडियो जो है ना एकदम डिजिटल बोर्ड की तरह यहाँ पे प्ले हो रहा है, जिस तरीके से मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मतलब कि आप यहाँ पे फ़ोन का यूज करके इस तरीके का वीडियो बना सकते हो, बहुत अच्छा तरीका है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर इसको सेव कर लेना है, ठीक है। एडजस्ट आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, अच्छे से आपको एडजस्ट कर लेना है। और यहाँ सेव पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो कंप्लीट हो जाएगा। और
आशा करूंगा दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी हेल्प मिली हो तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नया है सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना और जो भी मैं एप्लीकेशन का यूज़ किया हूँ उनका Link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाकर डाउनलोड ज़रूर से कर लेना। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही और मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।